Hello everyone, this is Dr.Jeevesh yadav। तो पार्ट टू में आपका बचा हुआ जो सूत्र स्थान के क्वेश्चंस हैं, ठीक है, 51 से लेकर के आपका जो बचा हुआ जो क्वेश्चन है, ठीक है, यानी कि आपका जो 100 तक का जो क्वेश्चन है वो अपन इस क्लास में देखेंगे, ठीक है। और साथ ही साथ एक और चीज़ बताता हूँ आप लोगों को। देखो, जब आप लाइव सेशन में करते हो ना, ठीक है, जब आप मेरे साथ में जब क्वेश्चन पेपर प्रैक्टिस करते हो तो एक बहुत आप लोगों को समथिंग आपका पता है 4000 क्वेश्चंस का आप लोगों को प्रैक्टिस हो रहा है, मतलब 40 या 42 डेज़ में आपका देखो एक दिन में 100 क्वेश्चन कर रहे हैं अपन, ठीक है, तो 4 डेज़ मतलब आपका एक दिन में 100 क्वेश्चन कर रहे हैं तो 40 डेज़ में देख लो आप लोग 4000 अराउंड अपन क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। तो आप पेंडिंग छोड़ोगे ना चीज़ों को तो पेंडिंग ही हो जाएगा, ठीक है। आप लोग को पीडीएफ प्रोवाइड कर रहा हूँ, मतलब आप सोच रहे हो कि हम कल कर लेंगे परसों कर लेंगे, तो नहीं हो पाएगा, ये मैं श्योरिटी के साथ में बोल रहा हूँ, ठीक है। इसी वजह से जब जब हो रहा है ना तब तब आप प्रैक्टिस करो। कौन ज्वाइन कर रहा है कौन नहीं ज्वाइन कर रहा है वो आपको नहीं देखना है, आपको अपना बस देखना है, मैं यही बोलूँगा, ठीक है। आप सुन भी रहे हो क्वेश्चन को, ठीक है, और आपको समझ में भी आ रहा है, और आप ध्यान भी दे रहे हो कि मैं मोस्ट ऑफ द श्लोकाज वाले क्वेश्चन यहाँ पे लेके आ रहा हूँ, प्लॉट कर रहा हूँ, ठीक है। तो श्लोकाज वाले ही लर्न करने में भी टाइम लगता है, और अब जब इस टाइप से आप लोग करोगे प्रैक्टिस तो आप लोग को याद भी जल्दी से होगा, ठीक है। तो ज़्यादा टाइम नहीं गंवाते हैं, ठीक है। तो यही चीज़ बस बताना था कि 4000 से अब आप अपन क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर रहे हैं ऐसे ही, ठीक है। तो आप लोगों को पता नहीं चलेगा लेकिन ऐसा हो जाएगा, ठीक है। तो इस वजह से एक भी, मैं ये बोलूँगा, एक भी सेशन मिस ही मत करना, ठीक है। एक दिन में अगर 100 भी कर रहे हैं तो 40 दिन में 4000 हो जा रहे हैं, ठीक है। और उतना भी हो रहा है वो भी अपन श्लोकाज वाले ज़्यादा कर रहे हैं, ठीक है, ताकि आप लोग को याद रहे अगर कोटेशन से क्वेश्चन आए तो, ठीक है। तो अभी तक पहले अपन लोगों ने इसमें कितने कर लिए थे, 50 तक के क्वेश्चंस कर लिए थे, ठीक है। अब अपन आगे बढ़ते हैं। तो 51 नंबर का क्वेश्चन मैं आपके सामने प्लॉट कर रहा हूँ, ठीक है। आप लोग आंसर बताना, ठीक है। 51 नंबर का क्वेश्चन यहाँ पे मैंने आपके सामने प्लॉट कर दिया, ठीक है। इसको बताओ, यहाँ पे आपका सबसे पहले यहाँ पे दो जो है स्टेटमेंट दिए गए हैं, ये दोनों स्टेटमेंट सही हैं कि क्या है ये आप लोग बताओ। पहला स्टेटमेंट आपका बोला गया है चरक अनुसार अतिकृश की चिकित्सा कर्षण है। पहला स्टेटमेंट क्या बोला गया है, चरक अनुसार अतिकृश की जो चिकित्सा है वो कर्षण है। सेकंड स्टेटमेंट बोला गया है चरक अनुसार अतिकृश को क्षय रोग कहा जाता है। तो दोनों स्टेटमेंट आप लोग बताओ। पहला आपका बोला गया है, ठीक है, कि चरक अनुसार अतिकृश की चिकित्सा कर्षण है, ये स्टेटमेंट ट्रू है? हाँ बताओ, आप लोग बताओ, मैं नहीं बताऊंगा यहाँ पे, मैं सीधा आंसर बताऊंगा बाद में, ठीक है। दूसरा बोला गया है चरक अनुसार अतिकृश को क्षय रोग हो जाता है। चार ऑप्शन तो आप लोगों को पता ही है, ठीक है, दोनों कथन सत्य है, दोनों कथन असत्य है, पहला सत्य है, दूसरा असत्य है। तो यहाँ पर से आप बताओ कौन सा ऑप्शन जाएगा, ये चारों ऑप्शन में से कौन सा जाएगा, जल्दी बताओ आप। थोड़ा सा आप लोग को अपनी स्पीड भी बढ़ाना है, ठीक है। जो आपके ऐसे क्वेश्चन रह गए ना रीज़न असर्शन, उसमें ज़्यादा आपको टाइम देना है, ठीक है, क्योंकि उसमें थोड़ा समझने में टाइम लगता है। जो एक शॉट में रहेगा उसको तुरंत जल्दी जल्दी सॉल्व करना है।
सिंपल सी बात है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, आंसर आ गया, ठीक है। अब मैं आंसर बता रहा हूँ, ठीक है। अतिकृश है, अतिकृश में आप कर्षण चिकित्सा कराओगे तो उसका तो हालत खराब हो जाएगा, कर्षण चिकित्सा नहीं करा सकते अपन अतिकृश में, ठीक है। ये तो सिंपल सी बात है, लॉजिक वाली बात है, ठीक है। तो पहला तो आपका होगा ही नहीं, पहला कथन तो गलत ही है। स्थूल में अपन कर्षण करा सकते हैं लेकिन कृश में नहीं करा सकते, ये आप सभी लोगों को पता है, ठीक है। अतिकृश को क्षयजन्य रोग हो सकता है, बिल्कुल सही है भाई, क्षयजन्य रोग हो सकता है, ठीक है। तो पहले स्टेटमेंट तो गलत है कि कर्षण चिकित्सा नहीं कराएंगे। दूसरा आपका जो स्टेटमेंट है यहाँ पे वो क्या है, अपन क्षयजन्य जो रोग है वो होता है, तो दूसरा सही है पर पहला गलत है, क्योंकि वृहण चिकित्सा कराते हैं अपन लोग, ठीक है, कर्षण चिकित्सा नहीं कराते। तो सेकंड स्टेटमेंट सही है, ठीक है। और यहाँ पे आपका आंसर क्या जाएगा बता रहा हूँ मैं, डी जाएगा, ठीक है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन को मैं यहाँ पे आपके प्लॉट करता हूँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन का अब यहाँ पे, अब यहाँ पे भी दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, आप लोग बताओ। पहला स्टेटमेंट मैं पढ़ के बता रहा हूँ आप लोगों को कि चरक अनुसार अलोम अष्टनिंदित शरीर है। सेकंड बोला गया है चरक अनुसार अतिलोम अष्टनिंदनीय शरीर है। बताओ दोनों स्टेटमेंट क्या सही है? बहुत इजी क्वेश्चन है ये तो, इसके लिए मैं ज़्यादा टाइम नहीं दूंगा। फाइनल आंसर आप लोग लॉक करो, ठीक है। लॉक कर लिया, हाँ ये तो सबका सही जाएगा, ठीक है। चारों स्टेटमेंट देखने की भी ज़रूरत नहीं है, दोनों स्टेटमेंट सही है, पहला ही जाएगा, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन में आता हूँ, ठीक है, इसके आगे 53 नंबर का क्वेश्चन। हाँ अब इसका आंसर बताओ भाई। हाँ और जिन लोगों का श्लोकस में भी गलत हो जाता है ना, मैं कई लोगों का देखा हूँ, ठीक है, तो उसको उसको रिग्रेट नहीं करना है, ठीक है। धीरे धीरे सीख रहे हैं, आपके दिमाग में जब आप क्वेश्चन गलत होता है ना तब आपको पता चलता है कि हाँ हमारा ये गलत हुआ था, तब आप फाइनल ईयर के जो आपका फाइनल एग्जाम रहेगा उसमें आप गलत नहीं करोगे, ठीक है। तो गलतियों पे थोड़ा ध्यान देते रहना। तो ये श्लोक का बताओ, 53 नंबर का क्वेश्चन बताओ। दीवाना सही सैरन कदाचन किस रोगी के लिए आया है? दीवाना दीवाना सैनी कदाचन ये किस रोगी के लिए आया है? क्वेश्चन समझ में आ रहा है ना? चार ऑप्शन यहाँ पे प्लॉट कर रहा हूँ मैं। दूषी विष रोगी के लिए, सेकंड आपका ऑप्शन है घृत दूध नित्य सेवी के लिए, थर्ड ऑप्शन है आपका कफ प्रकृति पुरुष के लिए, और आपका लास्ट जो ऑप्शन है उपयुक्त सभी। अगेन मैं श्लोक यहाँ पे आप लोग को दिखा देता हूँ, इसका आंसर बताओ मेरे को, किसके लिए है? बिल्कुल भी सोना नहीं चाहिए, ठीक है। अब ऐसे वैसे एक्सप्लेन तो नहीं करूँगा मैं, ठीक है, आप लोगों को खुद को समझना है, मैं बस आप लोगों के सामने क्वेश्चन लाऊंगा, ठीक है। किसको नहीं सोना चाहिए भाई बताओ?
अच्छा श्लोक में ही आएगा, क्योंकि श्लोक में यहाँ पे बोला गया है कि कदाचित नहीं सोना चाहिए। किसको नहीं सोना चाहिए? ये चार ऑप्शन है। फाइनल आंसर लॉक कर लिया आप लोग? मैं आंसर बता रहा हूँ। देखो, दूषी विष रोगी को भी अपन नहीं सुलाते हैं, ठीक है। घृत दुग्ध नित्य सेवी को भी नहीं सोना चाहिए, ठीक है। कब प्रकृति के पुरुष को भी ज़्यादा नहीं सोना चाहिए, दिन में नहीं सोना चाहिए मतलब, ठीक है। दिन में सोने के लिए दिवानिशयन यहाँ पे किसको बोला गया है? दूषी विष को व्यक्ति को भी, घृत जो आपका दूध नित्य पीता है उसके शरीर में भी कब प्रकोप है इस वजह से, और इसके अलावा कब प्रकृति के पुरुष। तो यहाँ पे आपका क्या आएगा आंसर? डी जाएगा आपका, उपरोक्त सभी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन प्लॉट कर रहा हूँ अब मैं, ठीक है। देख लो कितने लोगों का सही हुआ आप लोगों का ये वाला, ठीक है। तो ये आपका काय चिकित्सा से रिलेटेड था, ठीक है। तो सब्जेक्टिव वाइज जिन लोगों को बोल रहे थे ना कि सर सब्जेक्टिव वाइज कैसे करेंगे ऐसे करके, तो सब्जेक्टिव वाइज इसी के अंतर्गत हो जा रहा है आपका, ठीक है। आप लोग जब पीडीएफ देखोगे तो उसमें साफ साफ आपको पता रहेगा कि कौन से सब्जेक्ट से आपका आया हुआ है, ठीक है। तो उसी के साथ में हो रहा है। और जिन लोग बोल रहे थे लघुत्तरीय, तो उन लोगों को भी बता देता हूँ, लघुत्तरीय का प्रॉपर देखो उसका भी है आपका, ठीक है, उसका भी आपका लास्ट में रहेगा, दो तीन जो सीरीज़ रहेंगे वो, ठीक है। यहाँ पे फिफ्टी फोर नंबर का क्वेश्चन बताओ मेरे को, क्या बोला गया है? पुरुषम योगिना सिद्ध्या सत्य बुद्धिर वगता, यह किसके संदर्भ में आया है? श्लोक समझो अच्छे से, श्लोक समझो, चलो जल्दी से ऑप्शन लाऊं तो ये चार ऑप्शन है आपके फिफ्टी फोर का। निद्रा के लिए आया है, आहार के लिए आया है, योग के लिए आया है या तैल मर्दन के लिए आया है। फिर से एक बार क्वेश्चन दिखा रहा हूँ मैं, किसके लिए है बताओ। फाइनल आंसर लॉक करो जल्दी इसका। अरे नहीं भाई, ये निद्रा के लिए आया है भाई, निद्रा के लिए आया है, ठीक है। मैं आंसर बता दिया, मैं ज़्यादा टाइम नहीं दूंगा, मैं बोला था, ठीक है। तो जल्दी जल्दी करना, अपने को फास्ट बढ़ना है, ठीक है। वन ट्वेंटी क्वेश्चंस रहेंगे, तो अपने कोशिश करना है कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन जल्दी जल्दी सॉल्व हों, ठीक है। ऐसे वन लाइन वाले तो जल्दी हो जाएँ, ठीक है। कोटेशन से सीधा उठा हुआ है, तो निद्रा के लिए बोला गया है, ठीक है। फिफ्टी फोर का आंसर हो गया। आगे बढ़ें, फिफ्टी फाइव नंबर का क्वेश्चन प्लॉट कर रहा हूँ मैं, सबका रेफरेंस मैं दे रहा हूँ, ठीक है, आप लोग चेक कर लेते जाना। तो ये बहुत ईजी क्वेश्चन है। अति स्थूल में किस प्रकार की वस्ती का प्रयोग करना चाहिए? फिफ्टी फाइव का बताओ। अति स्थूल जो रोगी है उसमें कौन से जो है किस प्रकार की वस्ती का प्रयोग करना चाहिए? चार ऑप्शन है आपके, तीक्ष्ण वस्ती, रुक्ष वस्ती, उष्ण वस्ती, उपयुक्त सभी। तीक्ष्ण वस्ती, रुक्ष वस्ती, उष्ण वस्ती, उपयुक्त सभी। बताओ फिफ्टी फाइव का आंसर बताओ। तीक्ष्ण, रुक्ष, उपयुक्त सभी, उष्ण और उपयुक्त सभी, अति स्थूल को। फाइनल आंसर लॉक करो आप लोग, जल्दी फाइनल आंसर लॉक करो।
आंसर बताऊँ मैं, क्योंकि अति स्थूल है, ठीक है। मैं अब आंसर बता रहा हूँ, ठीक है, सबका आंसर आ गया, अब मैं बता रहा हूँ आंसर। देखो अति स्थूल है, ठीक है, तो अति स्थूल है तो उसकी चिकित्सा के लिए कर्षण चिकित्सा ही करते हैं, आप लोग को भी पता है। तो तीक्ष्ण वस्ती का भी प्रयोग करेंगे, रुक्ष वस्ती का भी प्रयोग करेंगे, उष्ण वस्ती का भी प्रयोग करेंगे। तो आंसर क्या जाएगा आपके फिफ्टी फाइव का, डी जाएगा, ठीक है। इसका आंसर क्या जाएगा, डी जाएगा। ओके क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना प्लॉट कर रहा हूँ, सबका रेफरेंस चेक करते जाना, ठीक है, आप लोग, अगर आप लोगों को कोई डाउट रहा तो उस कंडीशन में, ठीक है। तो यहाँ पे आप बताओ, स्नानस्य अभ्यास किसका निदान है? स्नानस्य अभ्यास किसका निदान है? चार ऑप्शन है आपके, उत्साह, अतिकृश, क्षय रोग, प्रतिश्याय। ये तो समझ में आ जाना चाहिए। अगेन क्वेश्चन दिखा रहा हूँ मैं फिफ्टी सिक्स नंबर का, किसका निदान है ये स्नानस्य अभ्यास? चार ऑप्शन है आपके। फाइनल आंसर पुट अप करो जल्दी आप लोग लाइव चैट बॉक्स में, जल्दी पुट अप करो, जल्दी पुट अप करो। किसका है? ठीक है, कुछ का आंसर सही है, ठीक है, डी जाएगा इसका आंसर, ठीक है, प्रतिश्याय के लिए बोला गया है, ठीक है, तो प्रतिश्याय का निदान है अभी स्नानस्य अभ्यास, ठीक है, हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन प्लॉट करूँ तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो आपका है फिफ्टी सेवन नंबर का क्वेश्चन, ठीक है। अब ये श्लोक का बताओ भाई किसके लिए बोला गया है? चरक अनुसार का जो आपका कार्श के दोषों में प्लीहा काश क्षय श्वासो गुल्म अर्श उदराणी च कृश कृशम प्रायोध्वंती रोगश्च डैश गता, किसके लिए बोला गया है ये श्लोक? आप लोग अच्छे से समझ लो ये वाला, उसके बाद में ऑप्शन के ऊपर अपन जाएंगे। फिफ्टी सेवन नंबर का हो गया, ऑप्शन प्लॉट कर रहा हूँ मैं चार, रक्त के लिए आया है, पांडु के लिए आया है, ग्रहणी के लिए आया है या श्वास के लिए आया है? ये चार ऑप्शन है, बताओ, रक्त, पांडु, ग्रहणी या श्वास। लाइव चैट बॉक्स में सभी लोग आंसर पुट अप करो अपना। फिफ्टी सेवन का, फिफ्टी सेवन का आंसर क्या है? फिफ्टी सेवन का आंसर क्या है बताओ।
फाइनल आंसर आप लोगों को सबमिट हो गया ना, अब मैं बता रहा हूँ, ठीक है। ये मेनली किसके लिए है यहाँ पे, प्लीहा काश क्षय श्वास गुलमार्स उदरणी च कृशा प्रायो धवंती रोगश्च डैश गता, तो ये मेनली आपके ग्रहणी के लिए आए हैं, ठीक है। देख लो फिफ्टी सेवन का आंसर है आपका सी, ठीक, ग्रहणी। फिफ्टी एट नंबर का क्वेश्चन अब आपके सामने मैं प्लॉट कर रहा हूँ, ठीक है। फिफ्टी एट नंबर का क्वेश्चन बताओ, चरक संहिता अनुसार मेदो रोग में किसका प्रयोग बताया गया है? चरक संहिता अनुसार मेदो रोग में किसका प्रयोग बताया गया है? चार ऑप्शन है आपके, तक्रारिष्ट, लौह भस्म, शिलाजतु, उपरोक्त सभी। तक्रारिष्ट, लौह भस्म, शिलाजतु, उपरोक्त सभी। चरक संहिता अनुसार मेदो रोग में किसका प्रयोग बताया गया है? चार ऑप्शन है आपके, तक्रारिष्ट, लौह भस्म, शिलाजतु, उपरोक्त सभी। अगेन क्वेश्चन यहाँ पे देख लो, फाइनल आंसर आप पुटअप करो यार जल्दी। लौह भस्म जो आपका सॉरी मेदो रोग में किसका प्रयोग बताया गया है? मेदो रोग में, हाँ बिल्कुल सही, ठीक है, डी आंसर जाएगा इसका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन प्लॉट करूँ मैं, ठीक है, तक्र का भी बताया गया है, ठीक है, इसके अलावा लौह भस्म का भी बताया गया, शिलाजतु का भी बताया गया मेदो रोग में। फिफ्टी नाइन नंबर का क्वेश्चन अब प्लॉट कर रहा हूँ मैं यहाँ पे आपके सामने। अब ये श्लोक आप लोग पढ़ो, ठीक है, एक बार मैं रीड कर देता हूँ। अचिंतनात् च कार्याणाम ध्रुवम संतर्पण एव च, किसका चिकित्सा सूत्र है बताओ। देखो कई लोग मैं देखता हूँ जब मैं आंसर बताता हूँ तब फिर आंसर अपना पुटअप करते हैं, तो वैसा मत करो, ठीक है, क्योंकि आप उसमें आप खुद के साथ में ही धोखा कर रहे हो, मेरे साथ कुछ नहीं कर रहे हो, ठीक है। तो आप लोग को अपने साथ में ही ऑनेस्ट रहना है, दूसरा क्या बोल रहा है कैसा बोल रहा है वो मैटर नहीं करता है, आपको खुद के साथ में ऑनेस्ट रहना है। चिंतना च कार्याणाम ध्रुवम संतर्पणमेव च, किसका चिकित्सा सूत्र है? चार ऑप्शन है आपके, अति अति स्थूल सॉरी अतिकृश, मधुमेही और कुष्ठी। ये चार ऑप्शन, ये चिकित्सा सूत्र किसका है? किसका है? चलो आंसर में फाइनल आंसर पुट अप कर लिया आप लोग, मैं आंसर बता रहा हूँ फिफ्टी नाइन का बी है इसका आंसर, अतिकृश के लिए बोला गया है, ठीक है, आचार्य चरक ने क्या है ये अतिकृश के लिए बोले हैं, ठीक है। फिफ्टी नाइन का आपका बी जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद में सिक्सटी नंबर के क्वेश्चन की ओर अपन आते हैं, ठीक है, आप लोग रेफरेंस चेक कर लेना, ठीक है। दो यहाँ पे स्टेटमेंट आपके दिए गए हैं, कौन सा पहला स्टेटमेंट बोला गया है, चरक अनुसार अजीर्ण के रोगी दिन में शयन करने के योग्य होते हैं। सेकंड आपका बोला गया है चरक अनुसार मैथुन से क्षीण दिन में शयन करने के योग्य होते हैं। दोनों स्टेटमेंट आप बताओ, बहुत ईजी है ये, जल्दी बताओ कौन सा है आपका आंसर, चारों में से कौन सा है, आप लोग यही बता दो। पहला स्टेटमेंट क्या है, सही है कि नहीं है बताओ। फाइनल आंसर पुटअप करो इसका जल्दी से, मैं आंसर बता रहा हूँ अब, ठीक है, हो गया, मैं आंसर बता रहा हूँ अब। तो पहला जो स्टेटमेंट है बिल्कुल सही है, अजीर्ण के रोगी को दिवा शयन बताया है आचार्य चरक ने। दूसरा स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है कि मैथुन में जो क्षीण जो रोगी है उसको दिन में सोना चाहिए, ठीक है। तो क्या होगा इसका आंसर, सिक्सटी का ए होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने प्लॉट कर रहा हूँ अब मैं, सिक्सटी वन नंबर का क्वेश्चन। तो ये बताओ, प्रिय दर्शनम किस व्याधि की चिकित्सा है? प्रिय दर्शनम किस व्याधि की चिकित्सा है? चार ऑप्शन है आपके, अति स्थूल, अतिकृश, दोनों तथा मद। बताओ किसका है? अगेन बता देता हूँ, प्रिय दर्शनम किस व्याधि की चिकित्सा है? जल्दी फाइनल आंसर पुटअप करो आप लोग, मैं आंसर बता रहा हूँ, ठीक है, आंसर बता रहा हूँ मैं। बी जाएगा इसका आंसर, ठीक है, बी जाएगा इसका आंसर, अतिकृश के लिए बोला गया है, ठीक, जो आपका प्रियदर्शनम। अब नेक्स्ट क्वेश्चन मैं आपके सामने लाता हूँ, ठीक है, सिक्सटी टू नंबर का जो क्वेश्चन है वो, अब यहाँ पे ये बताओ, अति स्थूल में किस प्रकार के अरिष्ट का प्रयोग करना चाहिए? तो अति स्थूल में किस प्रकार के अरिष्ट का प्रयोग करना चाहिए? अति स्थूल में किस प्रकार के अरिष्ट का प्रयोग करना चाहिए? सिक्सटी टू का आंसर बताओ मेरे को। चार ऑप्शन है आपके सामने, मेदनाशक अरिष्ट, बी है आपका मांसनाशक अरिष्ट, सी है आपका श्लेष्मनाशक अरिष्ट और डी है आपका उपरोक्त सभी। बताओ यहाँ पे अति स्थूल में किस प्रकार के अरिष्टों का प्रयोग करना चाहिए? चार ऑप्शन है आपके। अति स्थूल में किस प्रकार के अरिष्ट का प्रयोग करना चाहिए? मेदनाशक, चार ऑप्शन में से बताओ कौन सा आंसर है। ये क्वेश्चन है, ये चार ऑप्शन है। फाइनल आंसर आप लोग पुटअप कर लिए, मैं आंसर बता रहा हूँ। तो अति स्थूल में मेदनाशक अरिष्ट का भी प्रयोग करते हैं, मांसनाशक अरिष्ट का भी प्रयोग करते हैं और श्लेष्मनाशक अरिष्ट का भी प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो आपका आंसर क्या जाएगा? डी जाएगा, उपरोक्त सभी, ठीक है, उपरोक्त सभी जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने मैं प्लॉट कर रहा हूँ, काय चिकित्सा से रिलेटेड क्वेश्चन था ये, ठीक है, मतलब सूत्र स्थान के ये आपका चरक के। अब ये बताओ, इसको श्लोक को तो थोड़ा सा आप लोग पढ़ो, सिक्सटी थ्री नंबर का, ठीक है, और इसका आंसर फिर अपन देखेंगे।
क्या बोला गया है? त्वक दोषिणा प्रमीणिना स्निग्ध अभिषंद वृहणीयम। इस अवस्था में किस ऋतु में लंघन कराना चाहिए? श्लोक आप लोग अच्छे से समझो, उसके बाद में मैं ऑप्शन पे आऊँगा। सिक्सटी थ्री नंबर का श्लोक अच्छे से पढ़ो, समझो। त्वक दोषीणाम प्रवीणाम स्निग्ध अभिसंधि वृहणम, इस अवस्था में किस ऋतु में लंघन कराना चाहिए? बताओ। ठीक, समझ गए? चार ऑप्शन है आपके सामने, शिशिर, वसंत, शरद, उपयुक्त सभी। शिशिर, वसंत, उपयुक्त सभी। अगेन क्वेश्चन में यहाँ पे आप लोगों को श्लोक दिखा देता हूँ। यह जो है इस ऋतु में कौन से, किस ऋतु में जो है इस अवस्था में लंघन कराना चाहिए बताओ। शिशिर, वसंत, शरद, उपयुक्त सभी। फाइनल आंसर प्लॉट करो आप लोग, पुटअप कर लिया अपना आंसर बता रहा हूँ मैं। सिक्सटी थ्री का शिशिर ऋतु के लिए बोला गया ये, ठीक है। सिक्सटी थ्री आपका क्या है, शिशिर ऋतु के लिए बोला गया, ठीक। सिक्सटी फोर नंबर के क्वेश्चन में आप यहाँ पे लाता हूँ आपका, ठीक है। तो सिक्सटी फोर में ये तो बहुत ईजी है, ये तो तुरंत बताना। लंघन के कितने भेद बताए गए हैं? पाँच, आठ, दस, बारह, कितने भेद बताए गए हैं? लंघन के कितने भेद बताए गए हैं जल्दी बताओ। फाइनल आंसर जल्दी पुटअप करो, इसमें मैं टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। बिल्कुल सही है, ठीक है, दस बताए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन आते हैं अब, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन आते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सिक्सटी फाइव नंबर का क्वेश्चन, ठीक है। तो सिक्सटी फाइव नंबर के क्वेश्चन में बोला गया है कि वात विकार वाले रोगियों को लंघन किस ऋतु में कराना चाहिए? तो वात विकार वाले रोगियों को कौन से ऋतु में लंघन कराना चाहिए? चार ऋतुएं हैं, बताओ कौन सा है? वसंत है, वर्षा है, शिशिर है, शरद है। फाइनल आंसर पुटअप करो। वात, जो वात विकार वाले रोगी है उसको लंघन किन कौन से ऋतु में कराना चाहिए? कौन से ऋतु में कराना चाहिए? फाइनल आंसर पुटअप करो। वात विकार वालों को कौन से ऋतु में लंघन कराना चाहिए? ये क्वेश्चन है, चार में से कौन से है? मैं आंसर बता रहा हूँ अब, ठीक है। सिक्सटी फिफ्थ का आपका क्या है? सी है, ठीक, शिशिर हो गया। देन नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने मैं लाता हूँ। नेक्स्ट आपका सिक्सटी सिक्स में बोला गया है मध्यम बल, मध्यम बल वाले रोगी जो रोग है उसमें क्या है, लंघन किया जाता है। मध्यम बल वाले जो रोग है उसमें लंघन किया जाता है। चार ऑप्शन है आपके पास, शोधन से, पाचन से, उपवास से, उपरोक्त सभी। जो मध्यम बल वाले हैं उसमें लंघन किया जाता है। कौन सा है आपका? शोधन है, पाचन है, उपवास है, उपयुक्त सभी। फाइनल आंसर पुटअप करो।
नहीं, इसमें आपका जाएगा पाचन, ठीक है, मध्यम बल वाले में पाचन से लंघन कराया जाता है। सिक्सटी सिक्स का आपका बी जाएगा आंसर, ठीक। देन सिक्सटी सेवन नंबर का क्वेश्चन आपके सामने मैं प्लॉट कर रहा हूँ। सिक्सटी सेवन नंबर के क्वेश्चन में आपका क्या बोला गया है, तो एस वन पहला आपका स्टेटमेंट बोला गया है चरक अनुसार पिपासा लंघन का प्रकार है। सेकंड स्टेटमेंट बोला गया है चरक अनुसार आतप सेवन एक लंघन का प्रकार है। तो चरक अनुसार पिपासा लंघन का प्रकार है पहला स्टेटमेंट। सेकंड स्टेटमेंट बोला गया है चरक अनुसार आतप सेवन लंघन का प्रकार है। तो कौन सा बताओ सही स्टेटमेंट कौन सा है, या मतलब आपके चारों में से ऑप्शन में से कौन सा है, सॉरी सिक्सटी सेवन का बताओ, बताओ ये फाइनल आंसर पुटअप करो, मैं आंसर बता रहा हूँ, ठीक है। तो दोनों स्टेटमेंट सही है, चरक अनुसार पिपासा का भी लंघन का प्रकार है, ठीक है, पिपासा आतप सेवन दोनों बताया उन्होंने, ठीक है। तो सिक्सटी सेवन का आपका क्या हो जाएगा, ए होगा आंसर, दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है। सिक्सटी एट नंबर के क्वेश्चन की ओर अपन आते हैं। तो सिक्सटी एट नंबर का क्वेश्चन में आपका बोला गया है स्त्री मध्य नित्या से, जो आपका स्त्री मध्य नित्या सेवनी पुरुष निम्न में से किस कर्म के योग्य होते हैं, बताओ किस कर्म के योग्य होते हैं। चार आपके ऑप्शन है यहाँ पे, शोधन, वृहण, स्तंभन, व्यायाम, चार ऑप्शन है आपके। जल्दी अपने आंसर पुटअप करो, फाइनल आंसर पुटअप करो लाइव चैट बॉक्स में। स्त्री मध्य नित्य सेवनीय पुरुष निम्न में से किस कर्म के योग्य होते हैं, मैं आंसर बता रहा हूँ। वृहण कराते हैं, बिल्कुल आप लोगों में से कई बहुत अच्छे आंसर दे रहे हो यार, ठीक है, और आप लोग कई लोग, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, धीरे धीरे इंप्रूवमेंट होगा, ठीक है। सिक्सटी एट के बाद में अपन नेक्स्ट बढ़ते हैं सिक्सटी नाइन नंबर के क्वेश्चन की ओर। सिक्सटी नाइन नंबर का क्वेश्चन बहुत ईजी है, निम्न में से कौन सा, अरे सॉरी, हाँ ये आपका असत्य जो युग्म है उसको आपको बनाना है, कौन सा जो है इनकरेक्ट है, ठीक है, उसको आप बताओ। ये चार आपके हैं, ठीक है, कौन सा आपका इनकरेक्ट है ये बताओ, कौन सा जो है गलत मिलान किया गया है। स्वेदन रुक्षण, स्वेदन स्निग्ध, स्तंभन गुरु, या फिर ए और सी दोनों। इनकरेक्ट कौन सा है बताओ, फाइनल आंसर पुटअप करो जल्दी। ठीक, मैं अपना नहीं, आप लोग कई लोग गलत दे रहे हो, ठीक है, कोई नहीं, ठीक है, होगा धीरे धीरे होगा इंप्रूवमेंट, ठीक है। यहाँ पे आपका सी आंसर जाएगा, ठीक है, ये आपका सही है, ठीक है, स्वेदन रुक्षण, स्वेदन स्निग्ध भी सही है, स्तंभन गुरु ये आपका गलत है, ठीक है। तो सिक्सटी नाइन का आपका सी जाएगा। सेवेंटी नंबर के क्वेश्चन की ओर अब यहाँ पे आते हैं, सेवेंटी नंबर के क्वेश्चन की ओर यहाँ पे आते हैं। तो दो स्टेटमेंट बोला गया है, पहले स्टेटमेंट बोला गया है कि पांडु रोग संतर्पणजन्य रोग है, सेकंड स्टेटमेंट बोला गया है नपुंसकता संतर्पणजन्य रोग है। बताओ, बहुत ईजी है ये तो, बताओ जल्दी बताओ क्या आंसर जाएगा।
चैट बॉक्स में सभी लोग फिलअप करेंगे। फाइनल आंसर दे दिए, मैं आंसर बता रहा हूँ। पांडु रोग जो है संतर्पणजन्य रोग है, सही है भाई, ठीक है। सेकंड जो बोला गया है आपका यहाँ पे नपुंसकता संतर्पणजन्य रोग है, ये भी बिल्कुल सही है। तो बोथ स्टेटमेंट आर करेक्ट, ठीक। सेवेंटी वन नंबर का क्वेश्चन यहाँ पे आप प्लॉट करता हूँ मैं। सेवेंटी वन नंबर के क्वेश्चन में आपका क्या बोला गया है, तो यहाँ पे बोला गया है वैशाख्य सत्तू निर्माण में किस जीरक का प्रयोग किया जाता है, बताओ। चार ऑप्शन है आपके, कृष्ण जीरक हो गया, श्वेत जीरक हो गया, ठीक है, ए बी दोनों, डी आपका कोई नहीं। देख लो वापस क्वेश्चन, इसका जल्दी आंसर पुटअप करो, फाइनल आंसर जल्दी पुटअप करो, जल्दी जल्दी। हो गया सभी का आंसर, मैं आंसर बता रहा हूँ, ठीक है। श्वेत जीरक के लिए बोला गया। देखो एक लाइन का जो क्वेश्चन रहेगा ना उसको जल्दी ही करना, ठीक है, ताकि रीज़न अजर्शन के लिए आपके पास टाइम बच सके, ठीक है। सेवेंटी वन हो गया। अब अपन आगे बढ़ते हैं सेवेंटी टू नंबर के क्वेश्चन की ओर। तो ये भी बहुत ईजी है। यहाँ पे आपका बोला गया है प्रमीलक है, कौन सा है प्रमीलक? संतर्पणजन्य, अपतर्पणजन्य, सी है आपका ए और बी दोनों, नॉन ऑफ द अबव, ठीक है, इनमें से कोई नहीं। बताओ ये आपका है प्रमीलक क्या है, बताओ। सेवेंटी टू का बताओ, फाइनल आंसर जल्दी पुटअप करो आप लोग, आंसर बता रहा हूँ मैं, ठीक है, संतर्पणजन्य ही है। रेफरेंस वगैरह आप चेक कर लेना, ठीक है, जो नए नए क्वेश्चन आपके मैं यहाँ पर से निकाल रहा हूँ, ठीक है, रोग निदान से रिलेटेड है, ट्वेंटी थर्ड जो चैप्टर है सूत्र स्थान का, उससे है ये। अब ये तो ईजी है, बहुत ईजी है, ये आप सभी लोग को आना चाहिए। प्रमेह, प्रमेह में कुष्ठादि चूर्ण का सेवन किस अनु, अनुपान के साथ किया जाता है? चार आपके ऑप्शन है, तक्र, बदर, बदर अम्ल रस, निम्बक्वाथ और ए और बी दोनों। यहाँ पे आपके सेवेंटी थ्री का बताओ, तक्र, बदर अम्ल रस, निम्बक्वाथ, ए और बी दोनों। सेवेंटी थ्री का आंसर बताओ, फाइनल आंसर पुटअप करो, ये चार ऑप्शन में से कौन सा है? मैं आंसर बता रहा हूँ, तक्र का भी प्रयोग किया जाता है, बदर अम्ल का भी प्रयोग किया जाता है प्रमेह में, ठीक है। प्रमेह कुष्ठ आदि, प्रमेह में जो कुष्ठादि चूर्ण का सेवन कराते हैं, ठीक है, तो उसमें अनुपान के साथ में अपन जो है तक्र का भी प्रयोग करते हैं और बदर अम्ल का भी प्रयोग करते हैं, तो डी आंसर जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने मैं प्लॉट कर रहा हूँ, ठीक है, भैषज्य कल्पना से रिलेटेड था, ठीक है, सूत्र स्थान ट्वेंटी थ्री का ही ये क्वेश्चन है। तो सेवेंटी फोर नंबर का क्वेश्चन बोला गया है, चीर क्षीण रोगी में किसमें मिश्री सत्तू सेवन कराना चाहिए? क्वेश्चन समझ में आ गया सेवेंटी फोर? चार ऑप्शन प्लॉट कर रहा हूँ, जल हो गया, मधु हो गया, मदिरा हो गया, ए और बी दोनों। फाइनल आंसर पुटअप करो, ये क्वेश्चन है आपका सेवेंटी फोर का, ये भी इजी है, जल्दी फाइनल आंसर पुटअप करो, जल्दी बताओ।
इसमें ज़्यादा टाइम लगाएंगे, ईजी है इसका आंसर, ठीक है, मैं बता रहा हूँ फाइनल आंसर जल जाएगा आपका, ठीक है। सेवेंटी फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन की ओर अपन आते हैं। अब सेवेंटी फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन का आप लोग मेरे को आंसर बताओ। हाँ चलो इसका बताओ। तो यहाँ पे अब क्या बोला गया है सेवेंटी फिफ्थ में, एक कोटेशन दिया गया है, यह किस व्याधि के लिए बोला गया है, ठीक है, किस व्याधि में, तो मंथ हो गया, खजूर हो गया, मृद्विक हो गया, ठीक है, वृक्षाम्ल हो गया, दाड़िम हो गया, ठीक है, आमलकी हो गया। इसका प्रयोग किस व्याधि में किया जाता है बताओ। चार ऑप्शन आपके सामने प्लॉट कर रहा हूँ, उदावर्त, मूत्रकृच्छ, तृष्णा, मध्य विकार अनुतर, ठीक है, कि मध्य विकार जो आपको होते हैं, ठीक है, उसमें कौन से में, उदावर्त हो गया, मूत्रकृच्छ हो गया, तृष्णा हो गया। इसमें श्लोक वापस देख लो, सेवेंटी फिफ्थ नंबर का, इसमें प्रयोग किया जाता है। फाइनल आंसर आपके आ जाने चाहिए अब। देखो मैं बता देता हूँ, देखो ये सारे क्या हैं, अम्ल वाली चीज़ें हैं, ठीक है। अधिकतर अम्लीय चीज़ों का प्रयोग कहाँ पे किया जाता है, कौन से व्याधियों में किया जाता है, मंतक हो गया, ठीक है, वृक्षाम्ल हो गया, दाड़िम हो गई, ठीक है, तो मध्य विकार में किया जाता है, ठीक है, हो गया, डी आंसर जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन मैं यहाँ पे आपके सामने प्लॉट कर रहा हूँ, सेवेंटी सिक्स नंबर का क्वेश्चन, चरकोक्त विशुद्ध रक्त का लक्षण नहीं है, चरकोक्त विशुद्ध रक्त का लक्षण नहीं है। चार ऑप्शन यहाँ पे आपके सामने मैं प्लॉट कर दिया हूँ, आप लोग बताओ। तपनियाभ, पद्मालक्त सन्निभ, शशास्कृत प्रतिमम, डी उपयुक्त सभी। ये तो इजी है यार, फाइनल आंसर जल्दी पुटअप करो। सेवेंटी सिक्स का फाइनल आंसर जल्दी पुटअप करो। चरकोक्त बोला गया है, ठीक है, चरक ने क्या बोला है, सशास्कृत प्रतिमम नहीं कहा है, ठीक है, फाइनल आंसर बता रहा हूँ। सशास्कृत प्रतिमम किसने बोला है, सुश्रुत ने बोला है, तो ये जाएगा सी जाएगा आपका आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन प्लॉट करूँ, ठीक, सेवेंटी सिक्स हो गया। सेवेंटी सेवन नंबर के क्वेश्चन की ओर अपन आते हैं। सेवेंटी सेवन में आपका क्या बोला गया है, तो सेवेंटी सेवन में बोला गया है कि मद रोग में कौन से दोष दुर्बल हृदय में जाकर मन को क्षुब्ध कर देते हैं। बताओ, मद रोग में कौन से जो दोष होता है वो दुर्बल हृदय में जाकर के मन को क्षुब्ध कर देते हैं। चार ऑप्शन है, वात, पित्त, कफ, उपयुक्त सभी। वात, पित्त, कफ, उपयुक्त सभी। अगेन क्वेश्चन देख लो, इसका भी आंसर जल्दी से पुटअप करो। मद रोग में कौन सा दोष दुर्बल हृदय में जाकर के मन को क्षुब्ध कर देते हैं? चार ऑप्शन है, फाइनल आंसर मैं बता रहा हूँ अब। तीनों दोष आएगा, त्रिदोष आएगा आपका, वात भी आएगा, पित्त भी आएगा, कफ भी आएगा, ठीक है। हो गया सेवेंटी सेवन का आपका डी हो गया। सेवेंटी एट नंबर का क्वेश्चन यहाँ पे आपके सामने प्लॉट कर रहा हूँ अब मैं। सेवेंटी एट का आंसर बताओ मेरे को। दो यहाँ पे स्टेटमेंट बोला गया है, स्टेटमेंट फर्स्ट जो आपका बोला गया है तो क्या बोला गया है, कष्टीभूतो मृतोपमा चरक के मद पीड़ित के लिए कहा है, पहला स्टेटमेंट। सेकंड स्टेटमेंट बोला गया है चरक अनुसार मद के चार प्रकार हैं। बताओ सेवेंटी एट का आंसर जल्दी बताओ, थोड़ा फास्ट करना है आप लोग अपने स्पीड, ठीक है। फाइनल आंसर पुटअप कर लिया आप लोग। तो यहाँ पे आपको बता देता हूँ, पहला जो स्टेटमेंट है वो आपका रॉन्ग है, ठीक है। मैं आंसर बता रहा हूँ, सहल जो आपका ये है मद के चार प्रकार बताएं तो ये बिल्कुल सही है, ठीक है। तो देख लो, पहला स्टेटमेंट गलत, दूसरा स्टेटमेंट सही है, तो आपका यहाँ पे डी आंसर जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन आगे बढ़ते हैं, ठीक है। सेवेंटी नाइन नंबर का क्वेश्चन यहाँ पे प्लॉट कर रहा हूँ, दो स्टेटमेंट अगेन दिए गए हैं। पहला बोला गया है कि असमर्थ भय कारणम, पहला आपका क्या बोला गया, असमर्थता भय कारणम। सेकंड स्टेटमेंट बोला गया है एक रस अभ्यासो बल कारणम। कौन सा सही है कौन सा गलत है, चार में से कौन सा ऑप्शन आएगा आपका, इसका भी जल्दी बताओ। असमर्था भय कारणम, एक रस अभ्यासो बल कारणम। मैं फाइनल आंसर बता रहा हूँ, असमर्थ भय कारणम बिल्कुल सही है, ठीक है। ये आपका गलत है सेकंड स्टेटमेंट। तो देख लो कौन सा जाएगा, पहला स्टेटमेंट आपका सही है, पहला सेकंड स्टेटमेंट गलत, तो सी आंसर जाएगा यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने मैं प्लॉट कर रहा हूँ अब एटी नंबर का क्वेश्चन, इसका बताओ। पहला स्टेटमेंट बोला गया है चरक अनुसार मत्स्य वसा में पाक हंस प्रधान रूप से हितकर होते हैं। सेकंड स्टेटमेंट बोला गया है चरक अनुसार मत्स्य वसा में कुंभीर वसा प्रधान रूप से अहितकर होते हैं। इसमें बताओ ये चार में से कौन सा आएगा बताओ ऑप्शन में। इसको जल्दी से थोड़ा सा प्लॉट करो इसको, ठीक है। मैं फाइनल आंसर बता रहा हूँ, ठीक है। चरक अनुसार मत्स्य वसा में पाक हंस प्रधान रूप से हितकर होता है, बिल्कुल सही है पहला। सेकंड जो आपका बोला गया है चरक अनुसार मत्स्य वसा में, नहीं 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 नहीं, चरक अनुसार जो मत्स्य वसा में पाक हंस प्रधान रूप से हितकर होता है, नहीं, पहला स्टेटमेंट गलत है। दूसरा स्टेटमेंट जो बोला गया है चरक अनुसार मत्स्य वसा में कुंभी वसा प्रधान रूप से अहितकर होता है, तो सेकंड स्टेटमेंट सही है। तो पहला स्टेटमेंट गलत, दूसरा स्टेटमेंट सही, देख लो।
आंसर क्या जाएगा इसका? पहले स्टेटमेंट गलत, डी जाएगा इसका आंसर, ठीक है, दूसरा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन आते हैं। अब 81 नंबर का क्वेश्चन आपके सामने मैं यहाँ पे ला रहा हूँ, ये बहुत ईजी है, ठीक है। डैश दीर्घ दीर्घ रोगाणाम कौन से है? चार ऑप्शन है आपके, प्रमेह, कुष्ठ, राज्यक्षमा, ज्वर। डैश दीर्घ रोगाणाम, इसका आंसर जल्दी पुटअप करो, बहुत ईजी है ये। इसका आंसर नहीं, ये जाएगा कुष्ठ दीर्घ रोगाणाम, ठीक है, बी जाएगा इसका आंसर। फिर 82 नंबर का क्वेश्चन आपके सामने ला रहा हूँ मैं। देखो प्रीवियस ईयर का भी पेपर का जो क्वेश्चन पेपर है वो मैं ले रहा हूँ, ठीक है, कुछ कुछ क्वेश्चंस जो है, ठीक है, तो वो चीज़ भी ध्यान देना। 82 नंबर का क्वेश्चन यहाँ पे अपन देखते हैं, तो हृदयम पीड़यति किस रस के अतिसेवन से उत्पन्न दोष है? तो ये तो बहुत ईजी है भाई, जल्दी बताओ। 82 का ये चार ऑप्शन है। हृदयम पीड़यति कौन से जो रस है उसके बढ़ने का लक्षण है? अम्ल लवण तिक्त कषाय, कौन से है? अम्ल लवण तिक्त कषाय, ये चार ऑप्शन, ये आपके क्वेश्चन किस रंग रस के अतिसेवन से उत्पन्न होता है? 82 का आंसर बताओ। फाइनल आंसर पुटअप कर लिया आप लोग, मैं आंसर बता रहा हूँ, कषाय रस के लिए है भाई, ठीक है, डी आएगा इसका आंसर, ठीक। देन नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन आगे बढ़ते हैं। 83 नंबर का यहाँ पे आपका दिया गया है, तो 83 नंबर का क्वेश्चन आप, आप लोग पढ़ो। कौन से रस का अतिसेवन का है? प्रगाल्यति कुष्ठानी, चार ऑप्शन है आपके सामने, अम्ल लवण कषाय मधुर, अम्ल लवण कषाय मधुर। 83 का आंसर बताओ, ये आपका क्वेश्चन है, ये आपके ऑप्शन है। फाइनल आंसर आप लोग पुटअप कर लिए, मैं आंसर बता रहा हूँ, ओके। तो यहाँ पे 83 का आपका बी जाएगा, ओके। देन नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 84 नंबर का क्वेश्चन है आपका, निकुच्च का सेवन निम्न में से किसके साथ नहीं करना चाहिए? चार ऑप्शन है आपके, गुड़ घृत, उड़द की दाल, मधु, ए और बी दोनों। निकुच्च का सेवन किसके साथ नहीं करना चाहिए? चार ऑप्शन है आपके, गुड़ घृत, उड़द की दाल, मधु। निकुच्च का सेवन 84 का। फाइनल आंसर आप लोगों ने पुटअप कर लिया, मैं बता रहा हूँ, ठीक है। निकुच्च का जो सेवन है वो एक तो गुड़ और घृत के साथ में नहीं करना चाहिए, दूसरा उड़द की दाल के साथ में भी सेवन नहीं करना चाहिए। तो यहाँ पे आपका डी आंसर जाएगा, ठीक, डी आंसर जाएगा इसका 84 का।
देन एटी फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन आपके सामने प्लॉट कर रहा हूँ मैं। निम्न में से कौन सी व्याधि विरुद्ध अन्न सेवन से उत्पन्न होती है? निम्न में से कौन सी व्याधि विरुद्ध अन्न सेवन से उत्पन्न होती है? चार ऑप्शन है आपके सामने। पहला ऑप्शन है मूर्छा, सेकंड है संताप से द्वेष, थर्ड है मृत्यु, फोर्थ है उपरोक्त सभी। एटी फिफ्थ का बताओ। फाइनल आंसर पुटअप कर लिया आप लोग? मैं आंसर बता रहा हूँ एटी फिफ्थ का। तो मूर्छा में भी है, संताप द्वेष से भी है और, और मृत्यु में भी। तो यहाँ पे डी आंसर जाएगा। देन नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने मैं प्लॉट करता हूँ। तो ये मेरे को बताओ एटी सिक्स नंबर का जो क्वेश्चन है इसका आंसर आप लोग बताओ। क्या बोला गया है? घृत घृतादिश्य पीत्वम शीतम निषेवते, किस विरुद्ध का उदाहरण है? इसका आंसर आप लोग बताओ कि कौन से विरुद्ध का उदाहरण यहाँ पे आपका बोला गया है। आपके चार ऑप्शन जो है वो यहाँ पे मैं आप लोगों का प्लॉट कर दिया हूँ। परिहार विरुद्ध, उपचार विरुद्ध, क्रम विरुद्ध, वीर्य विरुद्ध। परिहार विरुद्ध, उपचार विरुद्ध, क्रम विरुद्ध, वीर्य विरुद्ध कौन सा है आपका? मेरे लिए आप लोग फाइनल आंसर पुटअप करो जल्दी से जल्दी, जल्दी से जल्दी आप लोग का फाइनल आंसर आना चाहिए। उसके बाद में मैं आंसर बताऊंगा इसका। तो यहाँ पे आपका फाइनल आंसर पुटअप कर लिए। तो 86 का आपका जो आंसर है वो है आपका उपचार विरुद्ध, ठीक। 86 का आपका बी हो गया। देन 87 नंबर का क्वेश्चन की ओर अपन आते हैं। 87 नंबर के क्वेश्चन में यहाँ पे फिर से दो स्टेटमेंट दिए गए हैं। पहले स्टेटमेंट दिया गया है कि कुमार सीरा ने संभाषा में छह रस बताए हैं। सेकंड स्टेटमेंट आपका बोला गया है कि वायुर्वेद ने गुणों के आधार पर छह रस बताए हैं। कौन सा सही है? चारों आपका दोनों स्टेटमेंट कौन सा सही है और कौन सा गलत है? ये चार आपके ऑप्शन है यहाँ पे नीचे में, कौन सा सही है कौन सा गलत है आप लोग यही बताओ, यहीं पर से आप समझ जाओगे। फाइनल आंसर पुटअप कर लिए, मैं आंसर बता रहा हूँ। पहला कुमारशिला भारद्वाज ने जो है आपका संभाषा में छह रस नहीं बताए हैं, तो पहला स्टेटमेंट गलत है। वायुर्वेद ने गुणों के आधार पर छह रस बताए हैं, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे आपके आंसर जो जाएगा, पहला जो स्टेटमेंट है वो गलत है, दूसरे स्टेटमेंट सही है। तो 87 का आपका देख लो कहाँ पे दिया हुआ है ऑप्शन में, यहाँ पे आपका डी वाला ऑप्शन यहाँ पे दिया है कि गलत है पहला और दूसरा सही है, तो डी जाएगा आंसर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या और अपन आगे बढ़ते हैं। तो ये वाला बताओ 88 नंबर का क्वेश्चन पहले पढ़ लो आप लोग।
क्या बोला गया है? मांस विदोह सॉरी मांसम विदहति कायम शिथिल करोति रक्त दुष्यति, यह किस रस के अतिसेवन के लक्षण है? 88 का बताओ। चार ऑप्शन है आपका, लवण अम्ल कटु तिक्त। 88 का आंसर बताओ। लवण अम्ल कटु तिक्त। फाइनल आंसर इसका जल्दी पुटअप करो आप लोग। चलो फाइनल आंसर मैं बता रहा हूँ। ओके, फाइनल पुटअप कर रहे हो, हो गया, बता रहा हूँ। ये लवण रस के लिए बोला गया है, तो 88, सॉरी लवण रस नहीं है, सॉरी अम्ल रस के लिए बोला गया है, ठीक है। तो आपका मेनली अम्ल रस के लिए बोला गया है कि मांस विदहति कायम शिथिल करोति रक्त दुष्यति, क्योंकि रक्त दूषित हो रहा है यहाँ पे, इससे ही आप समझ जाना चाहिए था, मैंने पढ़ाया भी था इसको। तो अम्ल रस के लिए बोला गया है। तो 88 का आपका क्या होगा, बी जाएगा। 88 के बाद में अपन 89 के ऊपर आते हैं, 89 नंबर के क्वेश्चन की ओर आते हैं। तो यहाँ पे आपका 89 में बोला गया है कि दंती किस कारण से विरेचन कराती है। चार यहाँ पे आपके ऑप्शन है, कटु विपाक, उष्णवीर्य, स्वभाव, प्रभाव। दंतु किस कारण से विरेचन कराती है? कटु विपाक, उष्णवीर्य, स्वभाव और प्रभाव। 89 का आंसर बताओ। चलो फाइनल आंसर पुटअप हो गया, मैं बता रहा हूँ अभी इसका आंसर किस कारण से विरेचन कराती है। तो अपने देखो भाई डी आ जाएगा इसका आंसर, ठीक है, प्रभाव से डी जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आप लोगों के सामने मैं प्लॉट कर रहा हूँ, जो 90 नंबर का क्वेश्चन है। अब इसका आंसर आप लोग को बताना है। क्वेश्चन क्या बोला गया है पहले पढ़ लो। शक्ति रूप वीर्यवाद किसने बताया है? चरक संहिता, सुश्रुत संहिता, वाग्भट, नागार्जुन। चार ऑप्शन आपके सामने प्लॉट कर दिए हैं मैंने, आप लोग बताओ शक्ति वीर्यवाद किसने बताया है? चरक, सुश्रुत, वाग्भट, नागार्जुन। इसका आंसर जल्दी आना चाहिए, मैं दो मिनट का भी टाइम नहीं दूंगा आप लोगों को, ठीक है, मुश्किल से दो सेकंड बस है आपके पास। मैं आंसर बता रहा हूँ चरक संहिता में, ठीक है, शक्ति रूप वीर्यवाद। रेफरेंस आप लोग चेक कर लेना, जो जो नए क्वेश्चन है उसके, ठीक है, जिन लोगों को चेक करना है चक्रपाणि की टीका में। 91 नंबर का क्वेश्चन के ओर अपन आते हैं। 91 नंबर का जो क्वेश्चन है इसमें आपका क्या बोला गया है कि क्रूर कोष्ठ को मंद वीर्य औषधि देना किस प्रकार का विरुद्ध है। तो क्रूर कोष्ठ को मंद वीर्य वाली औषधि देना किस प्रकार का विरुद्ध है? 91 नंबर का आप लोग बताओ। चार ऑप्शन है आपका, सातम विरुद्ध, कोष्ठ विरुद्ध, अवस्था विरुद्ध, मात्रा विरुद्ध। ये आपके क्वेश्चन है। क्रूर कोष्ठ को मंद वीर्य औषधि देना किस प्रकार का विरुद्ध का है? तो सातम्य विरुद्ध, कोष्ठ विरुद्ध, अवस्था विरुद्ध, मात्रा विरुद्ध। 91 का बताओ।
बिल्कुल सही, बी जाएगा कोष्ठ विरुद्ध, ठीक है। इसके बाद में नाइन्टी टू नंबर का जो क्वेश्चन है वो यहाँ पे आपके सामने प्लॉट कर रहा हूँ। चरक अनुसार पुंसत्व मुहपंती रस नहीं है, कौन सा रस नहीं है भाई बताओ? लवण, कटु, अम्ल, कसाय। क्वेश्चन देख लो 92 का, ये इजी है भाई एकदम, आप लोग को समझ में आ भी गया होगा। फाइनल आंसर पुट अप कर लिया, मैं आंसर बता रहा हूँ 92 का। 92 का आपका जो है वो क्या जाएगा आपका 92 का अम्ल जाएगा, तो अम्ल सी, ठीक। 93 नंबर के क्वेश्चन की ओर अपन आते हैं। 93 में आपका बोला गया है कि आकाश से गिरने वाले जल का गुण है, गुण क्या है? तो आकाश से गिरने वाले जल का गुण क्या है? 93 का आंसर बताओ। चार ऑप्शन है आपके सामने, अव्यक्त शीत गुरु, अव्यक्त शीत सांद्र, अव्यक्त सौम्य मधुर, अव्यक्त शीत लघु। आकाश से गिरने वाला जो जल है उसका गुण, ठीक है, आकाश से गिरने वाला जो जल है उसका गुण। 93 का आंसर बताओ, फाइनल आंसर जल्दी से पुटअप करो। कर लिए आंसर बता रहा हूँ मैं, ठीक है, डी जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका 94 नंबर का क्वेश्चन है। 94 नंबर का जो क्वेश्चन है ये देखो क्या बोला गया है। तो यहाँ पे आपका रीज़न अजर्शन आ गया। ऐसे क्वेश्चन आपको थोड़े घुमाने वाले रहते हैं। पहला आपका अजर्शन बोला गया है कि चरक अनुसार विभीतकी रस रक्त मांस मेद की विकृति से होने वाला रोग को दूर करते हैं, ये आपका अजर्शन बोला गया है। रीज़न आपका बोला गया है विभीतकी का वीर्य उष्ण होते हैं। तो 94 का बताओ, यहाँ पे आपके चार ऑप्शन है। पहला अजर्शन है, रीज़न आपका जो पहला आपका बोला गया है अजर्शन सही है, रीज़न गलत है, ठीक है। फिर सेकंड ऑप्शन बोला गया है अजर्शन सही नहीं है, रीज़न सही है। थर्ड आपका बोला गया है कि अजर्शन एंड रीज़न दोनों सही है, पर जो आपका रीज़न है वो अजर्शन की सही व्याख्या नहीं करता। फोर्थ आपका बोला गया है अजर्शन रीज़न दोनों सही है और अजर्शन जो रीज़न है वो अजर्शन की सही व्याख्या करते हैं। देख लो आप लोग इसका फाइनल आंसर बताओ। ऐसे रीज़न अजर्शन के क्वेश्चंस भी बहुत सारे आपके आने वाले हैं बहुत जल्द, ठीक है, इसी ऐसे ब्रह्मास्त्र में ही। 94 का आंसर आप लोग जल्दी चैट बॉक्स में दो। चलो ठीक है, अब मैं बताऊं तो यहाँ पे देखो चरक अनुसार विभीतकी रस रक्त मांस मेद के विकृति को दूर करने वाला होता है, रोगों को जो है विकृति से होने वाले रोग को दूर करने वाला होता है। तो बिल्कुल सही है, अजसन बिल्कुल सही है। आपका रीज़न ये बोला गया है कि विभीतिकी का वीर्य उष्ण होता है इस वजह से, तो नहीं, ये जो आपका बोला गया है वो गलत है, ठीक है। अगर आप ध्यान दोगे तो अनुपान के अनुसार भी आप बोल सकते हो या फिर जो प्रभाव है उसके अनुसार बोल सकते हो, वीर्य के अनुसार नहीं आएगा ये, ठीक है। तो आपका रीज़न, सॉरी विभीतिकी का वीर्य उष्ण होता है, एक मिनट रुका, हाँ रीज़न भी सही है, विभीतिकी का जो वीर्य होता है वो उष्ण होता है, तो वीर्य होता है उष्ण, ये बिल्कुल सही है। लेकिन वीर्य उष्ण होने के कारण वो रक्त रस मांस मेद इनकी विकृति से उत्पन्न होने वाले रोगों को दूर नहीं करता है, ठीक है, ये मेन रीज़न नहीं है, ठीक है। वीर्य उष्ण होता है बिल्कुल सही है, ठीक है, रीज़न बताया गया है विभीतिकी का वीर्य उष्ण होता है, ये बिल्कुल सही है, लेकिन उसका जो रीज़न है वो प्रॉपर जो है अजर्सन का प्रॉपर वो जो है व्याख्या नहीं कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका दोनों स्टेटमेंट सही है, रीज़न अजर्सन सही है, पर जो आपका रीज़न है वो अजर्सन का सही व्याख्या नहीं करता, ये आपका आंसर जाएगा, तो सी जाएगा इसका आंसर, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन आते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन 95 नंबर का दो स्टेटमेंट दिया गया है, देखो 95 का आप लोग बताओ क्या बोला गया है, क्या बोला गया। पहला स्टेटमेंट मेधा स्मृति करह पथ्य शोषग्न कूर्म उच्यते। सेकंड स्टेटमेंट बोला गया है शरीर बृहणे नान्यात खाद्य मांस द्विशिष्यते। 95 नंबर का बताओ जल्दी, इसका बताओ। चार ऑप्शन है आपके सामने, वैसे ऑप्शन तो वही है पूरे, ठीक है। तो दो स्टेटमेंट में से दोनों में से कौन सा ये सही है कि गलत है कि क्या है, जल्दी बताओ नाइन्टी फिफ्थ का। नहीं भाई दोनों ही स्टेटमेंट सही है, ठीक है। फाइनल आंसर आपका बता रहा हूँ ये आएगा। 96 नंबर के क्वेश्चन की ओर आते हैं। निम्न में से कौन सा आहार संबंधित भेद चरक द्वारा दिया गया है? चार आपके ऑप्शन है, पेय, पित्त, आद्य, बी और सी दोनों। इसका आंसर बताओ। तो पेय पित्त चरक के द्वारा कौन सा दिया गया है? हम्म ठीक, बिल्कुल सही है, ठीक है। 96 का आपका क्या जाएगा, बी जाएगा, पित्त बताया गया, आसित पित्त लेट का दी, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन आगे बढ़ते हैं।
यहाँ पे दो स्टेटमेंट अगेन दिए गए हैं, दोनों स्टेटमेंट आप बताओ, ठीक है। पहला स्टेटमेंट बोला गया है कि चरक अनुसार कामला रक्त प्रदोषज विकार है। सेकंड स्टेटमेंट बोला गया है चरक अनुसार गुल्म रक्त प्रदोषज विकार है। तो चरक अनुसार कामला रक्त प्रदोषज विकार है, चरक अनुसार गुल्म रक्त प्रदोषज विकार है। नाइन्टी सेवन का बताओ, ये चार ऑप्शन है, फाइनल आंसर आप पुट अप करो जल्दी, ठीक है। मैं आंसर बता रहा हूँ, ये आएगा इसका आंसर नाइन्टी सेवन का, ठीक है। दोनों सही हैं, दोनों रक्त प्रदोषज व्याधि हैं। नाइन्टी एट नंबर के क्वेश्चन की ओर अपन आ जाते हैं अब। नाइन्टी एट में बोला गया है कि मृत्यु के अनुचर वैद्य कितने प्रकार के ज्ञान से शून्य होते हैं। चार ऑप्शन है आपके, पाँच, चार, दस, तीन। मृत्यु के अनुचर वैद्य कितने प्रकार के ज्ञान से शून्य होते हैं? इसका आंसर जल्दी आ जाना चाहिए, फाइनल आंसर पुटअप करो जल्दी। आंसर बता रहा हूँ मैं अब, नाइन्टी एट का आपका जाएगा ये, ठीक है, फिफ्थ आंसर जाएगा नाइन्टी एट का, ठीक, ये आएगा। फिर नाइन्टी नाइन नंबर के ओर आते हैं, तो नाइन्टी नाइन में क्या क्वेश्चन पूछा गया है, तो एक वैद्य द्वारा दूसरे वैद्य की परीक्षार्थ निर्दिष्ट अष्टविध परीक्षा में सम्मिलित नहीं है, बताओ कौन सा है। पहला आपका ऑप्शन है प्रश्न, प्रश्नार्थ, स्थान, सॉरी स्थान, स्थानार्थ, तंत्र, तंत्रार्थ, ज्ञान, ज्ञानार्थ। ये आपका क्वेश्चन है, क्वेश्चन अच्छे से पढ़ लो पहले, ऑप्शन प्लॉट कर रहा हूँ, फाइनल आंसर पुटअप करो जल्दी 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 जल्दी। पुटअप कर लिया, मैं आंसर बता रहा हूँ ज्ञान ज्ञानार्थ का, ठीक है, डी जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन आगे बढ़ते हैं। अब आज का जो लास्ट क्वेश्चन है ये मेरे को बताना, चलो पढ़ो आप लोग पढ़ो इसको, रेफरेंस बताना है इसका, पढ़ लिए, पढ़ दूँ एक बार, ठीक है, पढ़ देता हूँ। यथा सुमना सूत्र श्रृंगार्थ विधीयते, श्रृंगार्थ यथा अर्थ अर्थानाम मृणया संग्रह कृता, ये किसका रेफरेंस है? चार ऑप्शन है आपके, Charak Sutra twelve by ten, Charak Sutra thirty by eighty nine, Charak Sutra fourteenth by fifty, Charak Viman one by fifteen. किसका रेफरेंस है? अगेन बताओ, चार ऑप्शन है आपके, देखो जिन लोगों ने लॉजिक लगाया उन लोग तो सही आंसर दे रहे हैं, ठीक है, क्योंकि मैंने बोला भी था कि सिक्सटी टू सेवेंटी थर्टी तक के जो सूत्र स्थान है, ठीक है, वो उतने के क्वेश्चन आएंगे। क्या जाएगा आंसर, ठीक है, थर्टी जाएगा, ठीक है। जिन लोग लॉजिक लगाए उन लोग बिल्कुल, लेकिन श्लोक का रेफरेंस याद रखना है भाई, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये थोड़ा जो श्लोक है, मैंने बताया भी था, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो हंड्रेड है क्वेश्चंस यहाँ पे आपके सॉल्व होते हैं। अब इसके बाद में आपका सूत्र का तो मैंने बता दिया, ठीक है। अब कल जो है निदान या फिर जो आपका विमान है उनमें से किसी एक का देखेंगे, ठीक है। तो मैं आप लोग को बता दूंगा इवनिंग में ही आप लोग को मैसेज करके, ठीक है। सॉरी, आपका जो शेड्यूल है उसके हिसाब से, सॉरी शेड्यूल के हिसाब से ही अपन चलेंगे, तो शेड्यूल आप लोग देख लेना कौन सा निदान है कि विमान है, उस हिसाब से आप लोग प्रिपेयर कर लेना, ठीक है। उसमें अपन टोटल पूरा ट्वेल्व चैप्टर देखेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं है कि अभी जैसे इसमें अपन पार्टिसिपेशन करके देखें ना, वैसा नहीं करेंगे, उसमें पूरे सभी देखेंगे, ठीक है। अगर रहेगा पार्टिसिपेशन तो मैं बता दूंगा, जैसे इसमें पहले वन टू फिफ्टी पहले देखें, फिर उसके अंदर सिक्सटी टू थर्टी पहले उसके बाद में देखें, ठीक है। तो वो अपन इसमें कर लिए, ठीक है। बाकी और किसी में और होगा ना तो मैं आपको मैसेज करके ग्रुप में बता दूंगा, ठीक है। बाकी सभी लोग अपना जितना आंसर सही हुए हैं, ठीक है, ईमानदारी से अपना बता देना जब मैं बोलूँगा ग्रुप में मैसेज करने के लिए तो, ठीक है। ओके, पीडीएफ भी प्रोवाइड कर दूंगा, ओके, ठीक है। तो फिर आज के लिए इतना ही, ओके। हम्म।